हेलो एवरीबॉडी, मैं अभिमन्यु Chakravyuh Breaker चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। कल ही 22 सितंबर को Bihar B.Ed Entrance टेस्ट समाप्त हो गया है, उसका आंसर की मैंने अपलोड कर दिया है टोटल 120 क्वेश्चंस के। आज मैं इस वीडियो में आपको Expected CUT OFF Marks बताऊंगा जो GOVERNMENT COLLEGES के लिए वैलिड होगा। क्योंकि मैं आपको बताऊं हर एक GOVERNMENT COLLEGE का कट ऑफ अलग-अलग जाता है, तो मैं इसमें आपको सारे GOVERNMENT COLLEGE का अलग-अलग कट ऑफ बता दूंगा कि कितना कट ऑफ जाता है। देखिए पहले लिस्ट में मैंने लिखा है मुजफ्फरपुर, पटना, गया और भागलपुर, और सेकेंड वाले लिस्ट में देखिए रेस्ट GOVERNMENT COLLEGE, यानी कि तीन चार डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिसमें GOVERNMENT COLLEGE हैं जिनका क्या कट ऑफ जा सकता है। और मुजफ्फरपुर, पटना, गया और भागलपुर, इन चारों डिस्ट्रिक्ट में जो GOVERNMENT COLLEGE है उनका कट ऑफ क्या जा सकता है। क्योंकि इन चारों डिस्ट्रिक्ट में जो GOVERNMENT COLLEGE है इसका डिमांड काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि ये अर्बन क्षेत्र में है, और बाकी जो समस्तीपुर, सहरसा वगैरह डिस्ट्रिक्ट में GOVERNMENT COLLEGES हैं उनका थोड़ा सा, अ, इंटीरियर एरिया में है, ठीक है, तो वहाँ पे थोड़ा सा डिमांड कम रहता है, अपेक्षाकृत डिमांड कम रहता है, तो कितने जा सकते हैं। मैं आपको बताऊं इससे पहले आप जान लीजिए कि कट ऑफ डिपेंड किस चीज़ पे करता है। तो इस बार का जो एग्ज़ाम हुआ उसमें क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल क्या था, क्वेश्चन की कठिनाई का स्तर क्या था, उस पर कट ऑफ डिपेंड करता है। इस बार की बात करें तो इसका डिफ़िकल्टी लेवल, अ, जीके, जीके का डिफ़िकल्टी लेवल बिल्कुल ही लो था, जीके बहुत ही इजी था, नो डाउट बी बहुत ही इजी क्वेश्चन था। जो अच्छे स्टूडेंट होंगे 40 मार्क्स आउट ऑफ 40 भी लाए होंगे, आ, या फिर 35 प्लस तो मुझे लगता है कि सबका होगा। Reasoning, Reasoning काफ़ी टफ था। Reasoning, Reasoning में, आ, करीब करीब 11 क्वेश्चन सिलोजिज्म से थे और उसके बाद अल्फ़ाबेटिकल प्रॉब्लम और सर्कुलर प्रॉब्लम से क्वेश्चंस थे, तो वो टफ क्वेश्चन था। और बात करते हैं हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश मॉडरेट था। हालांकि इंग्लिश, आ, हिंदी में कुछ, आ, सिलेबस से बाहर के क्वेश्चन, क्वेश्चंस भी थे, जैसे, आ, तत्सम तद्भव, ये सिलेबस से बाहर क्वेश्चन थे, अलंकार नहीं पूछा गया, रस छंद नहीं पूछा गया, तो कुछ क्वेश्चंस नहीं भी पूछे गए थे। तो यहाँ पे बच्चे कुछ मार्क्स आउट ऑफ 15 कुछ मार्क्स कम जरूर स्कोर कर किए होंगे, 10 से 12-13 के बीच में स्कोर हुआ होगा। और इंग्लिश में पिछले दो बार से देखा जा रहा है कि पैसेज दिया जा रहा था, तो स्टूडेंट पैसेज की भी तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन इस बार पैसेज नहीं दिया, दिया था, क्वेश्चन का जो पैटर्न चेंज कर दिया गया था। तो इंग्लिश भी मॉडरेट था, हिंदी भी मॉडरेट था, Reasoning बहुत ही टफ था, जीके काफ़ी इजी था और Pedagogy मॉडरेट था। तो इस हिसाब से पूरे क्वेश्चन का एनालिसिस किया जाए तो पूरा क्वेश्चन मॉडरेट था, ठीक है। तो उसके अनुसार मध्यम कहा जा सकता है क्वेश्चन को, तो उसके अकॉर्डिंग जाएगा। दूसरा जो फैक्टर है कि नंबर ऑफ सीट कितना है GOVERNMENT कॉलेज में, नंबर ऑफ सीट कितना है, तो करीब 600 सीट्स हैं पूरे बिहार में GOVERNMENT कॉलेज का। ओनली 600 सीट हैं पूरे बिहार में GOVERNMENT कॉलेज में, ठीक है। पर कॉलेज 100 सीट है, लेकिन पटना के कॉलेज में 50 सीट ही है, तो उस अनुसार भी एक दो कॉलेज में कम सीटें हैं। और तीसरा जो है कि उपस्थिति, अटेंडेंस कितना रहा है, चूँकि सवा लाख स्टूडेंट इसमें फॉर्म फिलअप किए थे तो करीब 90% इसमें अटेंडेंस रहा, उपस्थिति रही अच्छी खासी, तो उपस्थिति भी अच्छी खासी रही। तो पिछले बार के अपेक्षाकृत इस बार का जो कट ऑफ जाएगा वो काफ़ी ज़्यादा रहेगा। मैं आपको एक एक करके कट ऑफ बता दे रहा हूँ। देखिए कट ऑफ हमारे स्क्रीन पे आ चुका है कि किस कैटेगरी का कितना कट ऑफ जाएगा और किस कॉलेज के लिए। देखिए मैं आपको इसमें दिखा दे रहा हूँ, पट-, मुजफ्फरपुर, पटना, गया और भागलपुर, ये कॉलेज अच्छे कॉलेज में इसकी गिनती होती है और काफ़ी अर्बन एरिया में है, तो इस लिहाज से इसमें कट ऑफ ज़्यादा जाने की संभावनाएं होती हैं। जनरल में इस बार 89 से 93 मार्क्स तक जाएगा। और दूसरे जो GOVERNMENT कॉलेज हैं जैसे सह-, सहरसा का, समस्तीपुर का और भी एक दो डिस्ट्रिक्ट में GOVERNMENT कॉलेज हैं, उसमें 86 से 90 मार्क्स में ADMISSION होने की संभावना है जनरल कैटेगरी में। फिर E W S economical weaker section का देख लीजिए, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में इन चारों डिस्ट्रिक्ट का कॉलेज अगर आप चाह रहे हैं तो इसके लिए आपको 87 से 92 मार्क्स स्कोर कर, अ, अगर आप किए होंगे तो आपको मिल सकता है। और रेस्ट GOVERNMENT कॉलेज के लिए 85 से लेके 89 मार्क्स तक होगा। और सेम ओबीसी का बिल्कुल सेम ईडब्ल्यूएस का जितना जाएगा उसी के बराबर में ओबीसी का भी रहने का संभावना है 87 से 92 मार्क्स और मुजफ्फरपुर, पटना, गया और भागलपुर के GOVERNMENT कॉलेज में। और रेस्ट जो समस्तीपुर, सहरसा, सिवान में जो GOVERNMENT कॉलेज हैं उनमें 85 से 89 मार्क्स तक जा सकता है। ईबीसी का अलग कट ऑफ जाता है ओबीसी से अलग। ईबीसी अगर 86 नंबर से लेके 90 मार्क्स तक है तो आप समझिए आप सुरक्षित जोन में हैं, आपको GOVERNMENT कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। इन चारों डिस्ट्रिक्ट का ऊपर में जो चारों डिस्ट्रिक्ट का मैंने नाम पहले मेंशन कर दिया है क्योंकि इनके कट ऑफ अपेक्षाकृत ज़्यादा रहते हैं। और जो समस्तीपुर, सहरसा, सिवान के गवर्नमेंट कॉलेज हैं, उनमें ईबीसी के लिए 83 से 86 मार्क्स तक कट ऑफ़ जाने की संभावनाएँ हैं। अब आते हैं ऊपर एससी और एसटी। लेकिन चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। S C eighty four marks से लेके 87 मार्क्स तक और दूसरे कॉलेज में, दूसरे गवर्नमेंट कॉलेज में 80 से 85 मार्क्स तक इसका जा सकता है और S T eighty two marks से लेके 86 मार्क्स मुजफ्फरपुर, पटना, गया और भागलपुर के कॉलेज में, गवर्नमेंट कॉलेज में और 79 से 82 marks rest government college यानी कि समस्तीपुर, सहरसा और सिवान के गवर्नमेंट कॉलेज में जाने की संभावनाएँ हैं। तो ये रहा कट ऑफ़ मार्क्स, इतना कट ऑफ़ मार्क्स जाएगा, इससे ज़्यादा जाने की संभावना नहीं है या एक दो मार्क्स आगे पीछे हो सकता है Expected cut off. पिछले बार का कट ऑफ़ इससे कम था, पिछले बार 84 मार्क्स मुजफ्फरपुर, पटना, गया, भागलपुर के कॉलेज में मैक्सिमम 84 मार्क्स पे उठाया गया था और चूँकि पूरे बिहार में जिसका रैंक वन था उन्हें 91 मार्क्स था, तो उस अनुसार उठाया गया है। हंड्रेड प्लस कभी कट ऑफ़ नहीं जाएगा, इतना आप ध्यान में रखिए। इस कट ऑफ़ के बेसिस पे मैंने एनालिसिस करके बनाया है, तो आप लोग देख सकते हैं। Thank you.